हेलो माइ-लबली वाई-टி-विली, How Are You, I Hope आपका ब्याच्छाए सल रहा है तो फरेंचयास का केक है, इउनि सेख्स केक डिजाइन मतलब ये केक अब साहे तो एक उमन का बड़े के लिए भी हो सकती है एक एडल्ट के लिए भी हो सकती है एक लरका याने की एक पापा सब के लिए ये केक डिजाइन सोही है और आसका जो केक डिजाइन है ये बहुती प्रेटी डिजाइन है तो इस वीडियो पूरा देखने के बाद आसका केक का डिजाइन आपको देखने मिलेंगे और बहुत चारा नया नले सीखने मिलने वाला है तो इसलिए पूरा वीडियो को वास किज़ेगा वीडियो स्कीप मत किज़ेगा ताकि इस वीडियो में आपको बहुत ही हेल्प में हेल्प आ जाए तो फ्रेंज देखिए पहले में इनस मॉल्ड में बेज बना के रखा था और बेज थुरी देर के लिए ठंडा होने के बाद केक्टिंचे अनमॉल्ड किया है और फोल लायर में काटिंग किया है अब देखे एक एक लायर को मैंने पहले नर्मेल वाटार से सोख करूँगी और क्रीम से कबार करूँगी आसका केक में कोई फ्लेबार बगरा एट नहीं करूँगी आसका केक है बेनिला फ्लेबार तो इसलिए कोई क्राश बगरा नहीं डालूँगी तो बहुती नर्मिल तरीका से आइसिंग करूंगी और जो डेकरेशन है ना फ्रेंज ओ देखने के बाद आपको नजरे हाटने वाला नहीं है इतना यूनिक डिजाइन होने वाला है और बहुती कम समय में आपने इतना यूनिक डिजाइन केसे बना पाओगे ओ इस वीडियो म में आपको देखने मिलेंगे तो फ्रेंज दिखेए प्रोसेस करके फोल लायर को पहले मैंने क्राम कुट कर लोंगी और क्राम कुट करने के बाद थुरी देर के लिए मतलब 10 मिनिट के लिए में फ्रीज में रखूंगी आपकी हाथ में टाइम हो तो आप ज्यादा ताइम यौक रख सकती हो लेकिन मेरी हाथ में टायम नहीं हूँ है पूरा मॉर्निंग में केख का वाडार आया था सुबह 7 बज़े और चाहिए 10 बज़े तो में बहुत ही जलवाजी से इसकीट बना रही हूं इसलिए मेरी हाथ में टायम नहीं है तो दिखिये क्राम कुट कोने के बाद 10 मिनिट के लिए मैंने फ्रीज में रखा था ताकि जो केक का सुरा है वो अच्छी तरह के से सेट हो जाए और जो क्रीम है वो भी अच्छी तरह के से सेट हो जाए फाइनल फिनेशिंग बहुत ही अच्छी तरह के से कर पाओ तो इसलिए मैंने 10 मिनिट के लिए रखा थ साम संहें पाइपिंग दालेग और पुरा केक में कबार किजिए Whist a super क्रेपार को गुम किशिया सोaratы किषा क्रेपार की से कहीं ऊपनीशिंग को है जो कि पनिशिंग के मैं हमेश्या केक में लगाते हूं क्युक्ति मैं 3-4 यार से काम कर रही हूँ तो जिस तरब की ना करू क्यों मेरा हाथ आ जाता है क्योंकि काम करते करते मेरा हाथ बेड़िया तो वो शिखने के लिए बहुत चरा बाकी है शिखना को भी खतम नहीं होते तो देखिए मैंने पुरा आइसिंग कर लिया अभी नीशे की तरफ लगा लिया इसकाई ब्लू कलार ऊपर भी स्काई ब्लू कलार करा क्रीम लगा लिया क्योंकि दो कलार का कोंबिनेशन बनाऊंगी बीज में रखोंगी हुआइट नीशे और उपर है स्काइब्लू तो बो खुती ब्यूटिफुल केक डिजाइन है फ्रेंस लाश तक देखते रहे हैं और एक आप से रिक्वेस्ट है फ्रेंस चेनल पर नया है तो जरूर सस्क्रा करना ताकि बहुत चरा लोगों तक इस वीडियो ओखोसीं बहुत चरा लोगों को वीडियो देखने मिले आप Finance ए मुझे रिक्वेस्ट है आपकी हेल्प की वज़र से आपकी सपोर्ट की वज़े से मैं बहुत आगे तक बोर पाऊंगी आप सपोर्ट नहीं करोगे प्यार नहीं करोगे तो मैं जहाँ रहे जाऊंगी तो प्लीज प्लीज फ्रेंट जियादा से जिदा सपोर्ट किजिएगा डेर सरा प्यार दिजिएगा ताकि मैं बहुत आगे लग बोर पाओ तो देखिए प्रिंज में जो सबसे चुटिवाला प्लेट नाइब जैसे फ्लॉवार बगरा डेकरेशन करती है उस प्लेट नाइब से केका बीज में तुरी सी डिजाइन बना दिया और देखिए अभी में किस तरीका का फ्लॉवार बनाऊंगी बहुत इनु कालार का बनाऊंगी क्यों कि को मिन दो कलार की बना या है तो इसलिए मिन्हें सोसा क्यूं नहीं फ्लॉवार भी दो कलार से बनायाओ ताकि क्यों लोग हे ना तो नाइब बहुत i people every और गह raई देखिए तो इसलिए इस तरीका का दोढ़ा मैं ने रोज बना लिया और 나서 के पीन कलर से मीँए लीप की तरह बना दिया यह ही एक यूणिक डिजाइन हे और नीशे वही पाइपींग बेक सुटी सी कट करके बडर बना दिया तो आभक केक का डिजाइन आपको कैसे लगा जरूर पियारी पूरे कोमेंण करके बताएगा प्यारी प를 कमेंण करके Comment सेक्शन को बोड देना तो आज के लिए इतना ही है फिर मिलेंगे और एक निव डिजाइन निव वीडियो लेकर तब तक के लिए वावाई थेंक्यों खुर्वासिंग